नमस्कार जी, पंजाब केसरी टीवी देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है। सोलन से मौसम की अपडेट लेकर हम आपके साथ live जुड़े हुए हैं। तस्वीरें सोलन की इस वक्त आप देख रहे हैं। सोलन में इस वक्त धुंध छाई हुई है, मौसम साफ है। कल भी धूप खिली हुई थी। प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में कल धूप खिली हुई थी, तो उससे तापमान में भी बढ़ोतरी देखने को मिली है। यदि मानसून की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में कल से एक बार फिर मानसून एक्टिव हो रहा है। दो दिनों के लिए मौसम विभाग की ओर से येलो अलर्ट जारी किया गया है। दो सितंबर के लिए कुछ स्थानों पर भारी बारिश का येलो अलर्ट है। तीन सितंबर के लिए बिजली चमकने और अंदर का अंधड़ का अलर्ट मौसम विभाग की ओर से जारी किया गया है। इस तरह का मौसम हिमाचल प्रदेश में रहने वाला है। दो और तीन सितंबर को प्रदेश के कई क्षेत्रों में बारिश होने की संभावना है। आज भी मौसम साफ रहने का पूर्वानुमान है और कुछ एक जगहों पर हो सकता है कि बारिश हो, क्योंकि मानसून हिमाचल प्रदेश में अभी सक्रिय है। हालांकि दो दिनों के लिए कमजोर पड़ा है। पिछले कल भी कुछ इसी तरह की स्थिति थी और आज भी इसी तरह की स्थिति रहने वाली है। प्रदेश के कई क्षेत्रों में आज भी धूप खिलेगी और कल से बीच बीच में कुछ एक जगहों पर हो सकता है कि हल्के बादल भी छाए रहें और कुछ एक जगहों पर हल्की बारिश हो। छः सितंबर तक इसी तरह का मौसम रहने की उम्मीद है। छः सितंबर तक हल्की बारिश जारी रहने का पूर्वानुमान मौसम विभाग की ओर से लगाया गया है। दो सितंबर के लिए कुछ स्थानों पर भारी बारिश का येलो अलर्ट मौसम विभाग की ओर से जारी किया गया है। तीन सितंबर के लिए बिजली चमकने और अंधड़ का अलर्ट है। इस तरह का मौसम विभाग ने पूर्वानुमान अपना जारी किया है। मानसून सीजन की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में मानसून सीजन में सामान्य से तेईस फीसदी कम बारिश इस बार रिकॉर्ड हुई है। प्रदेश के पांच जिले जिसमें बिलासपुर है, कांगड़ा है, मंडी है, शिमला है और सिरमौर है, इन जिलों में अगस्त के दौरान सामान्य से अधिक बादल बरसे हैं। बाकी सात जिलों में सामान्य से कम बारिश हुई है। एक से इकतीस तक इकतीस अगस्त तक प्रदेश में सामान्य से पाँच फीसदी कम बारिश इस बार रिकॉर्ड हुई है। पिछले वर्ष की बात करें तो सामान्य से चार फीसदी कम बारिश हुई थी, लेकिन इस बार एक अगस्त से इकतीस अगस्त के बीच में पाँच फीसदी से कम बारिश हिमाचल प्रदेश में रिकॉर्ड हुई है। मानसून सीजन में सामान्य से तेईस फीसदी कम बारिश इस बार देखने को मिली है। एक जून से लेकर तेईस फीसदी कम बारिश हुई है और एक से इकतीस अगस्त के बीच में हिमाचल प्रदेश में दो सौ छप्पन पॉइंट आठ मिलीलीटर बारिश को सामान्य माना गया और इस बार अगस्त में दो सौ चौंतालीस पॉइंट सात मिलीलीटर बारिश ही हिमाचल प्रदेश में हुई है। पिछले वर्ष इतनी बारिश कई क्षेत्रों में एक जगह पर ही हो रही थी, क्योंकि बादल फटने की घटनाएं पिछले वर्ष बहुत ज़्यादा हुई थी। मानसून सीजन के दौरान सिर्फ शिमला जिला ही में ही सामान्य से अधिक बारिश इस बार देखने को मिली और बाकी ग्यारह जिलों में इस बार सामान्य से कम बारिश हुई है। मानसून सीजन में बादल फटने और भूस्खलन से काफ़ी नुकसान हुआ है और सताईस जून से लेकर अब तक हिमाचल प्रदेश में 21 बादल फटने की घटनाएं हुई है, भूस्खलन की घटनाएं सैंतीस हुई है और इन घटनाओं में चौंतीस लोगों की मौत हुई है, पाँच लोग घायल हुए, तेईस अभी भी लापता है और मानसून सीजन में एक सौ बाईस घरों को नुकसान हुआ है, सत्तर सतारह दुकानों को नुकसान हुआ है, चौबीस गौशालाओं को क्षति पहुंची है, एक सौ उनचास पालतू पशुओं की भी जान इस दौरान गई है। तो इस तरह का मौसम का अगस्त महीने का अपडेट रहा है। हिमाचल प्रदेश में किस तरह से मानसून सीजन इस बार रहा है, तो मानसून सीजन में सामान्य से कम बारिश हिमाचल प्रदेश में रिकॉर्ड हुई। पिछले कल धूप खिली हुई थी तो उससे तापमान में बढ़ोतरी प्रदेश के कई क्षेत्रों में देखने को मिली है। जिन क्षेत्रों में तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिली है उनकी भी हम एक बार आपको जानकारी दें तो शिमला का तापमान सताईस पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस से परसों तक इक्कीस डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया था। सुंदरनगर का तैंतीस पॉइंट सात है जो तीस डिग्री सेल्सियस से नीचे चला हुआ था। भुंतर में चौंतीस पॉइंट दो है, कल्पा में सताईस पॉइंट दो तापमान रिकॉर्ड किया गया। धर्मशाला का तापमान भी अब बढ़कर तीस पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस हो गया है। ऊना का तापमान पैंतीस पॉइंट चार डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। नाहन का तापमान बीस तीस डिग्री सेल्सियस है। केलोंग में भी इस वक्त देखा जाए तो गर्मी पड़ रही है, पच्चीस पॉइंट छः डिग्री सेल्सियस तापमान है। सोलन का तापमान परसों तक क्योंकि लगातार बारिश हो रही थी तो छब्बीस डिग्री सेल्सियस था, जो बढ़कर अब इकतीस पॉइंट पाँच हो गया। मनाली का छब्बीस पॉइंट आठ है, कांगड़ा में तेईस पॉइंट पाँच है, मंडी में बत्तीस पॉइंट नौ है, बिलासपुर में पैंतीस पॉइंट पाँच है, चंबा में तैंतीस पॉइंट तीन डिग्री सेल्सियस तापमान रिकॉर्ड किया गया है। डलहौजी में तापमान पच्चीस पॉइंट तीन है, जुब्बड़हट्टी में अट्ठाईस पॉइंट चार है, भरमौर में तापमान तीस पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस है, सेऊबाग का तैंतीस पॉइंट एक है, बरठी का तैंतीस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस तापमान रहा है। कसौली में सताईस पॉइंट सात डिग्री सेल्सियस तापमान है, नेरी में तैंतीस पॉइंट सात है और इसी तरह का कई शहरों का जो तापमान है में तो सब में ही लगभग लगभग आज बढ़ोतरी देखने को मिली है। लाभ सिंह ठाकुर जी हमारे साथ करसोग से जुड़े हैं और बता रहे हैं कि वहाँ का मौसम आज भी साफ है। सिद्धार्थ नेगी जी जुड़े हैं और गुड मॉर्निंग जी। बिमल सिंह पंवर जी भी जुड़ गए हैं, राठौर थरोज भी, राजीव शर्मा जी चिंतपूर्णी से, माता चिंतपूर्णी से जुड़े हैं तो वहाँ से उनका स्वागत है। और अशोक संगरोली जी भी जुड़े हैं तो उनका भी हम स्वागत करते हैं। राजकुमार ठाकुर जी का भी स्वागत है। और पाल साहब आज मौसम साफ है, मनमोहन सिंह जी हमें जानकारी दे रहे हैं डुमैर की। और बीर सिंह जी हमारे साथ जुड़े हैं, दिनेश महावर जी जुड़े हैं तो उनका भी स्वागत है। तेन सिंह ठाकुर जी जुड़े हैं उनका भी स्वागत है। और दर्शकों से हमारा आग्रह भी रहेगा कि अपने क्षेत्र के मौसम के बारे में भी हमें जानकारी दें, किस तरह की उनके क्षेत्र में सड़कों की स्थिति है उसके बारे में भी बताएं, पानी की स्कीमें कैसी चली हुई। हालांकि जिन क्षेत्रों में पानी की स्कीमें भी बढ़िया चली तो बरसात के दिनों में वहां पर भी पानी से इस बार लोगों को दो चार होना पड़ा है। वजह रही है कि गाद की समस्या बीच बीच में आती रही, जहां जिन क्षेत्रों में भारी बारिश हुई है, बहुत सारे क्षेत्र ऐसे हैं जहां पर इस सीजन में भी काफ़ी अधिक बारिश हुई और बहुत ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर मानसून सीजन में काफ़ी कम बारिश हुई है। यदि पिछले एक सप्ताह की बात करें तो प्रदेश में पिछले एक सप्ताह में भी अब सामान्य से दस फीसदी कम बारिश हुई है। और जब क्योंकि 24 अगस्त से लेकर 31 अगस्त तक के बीच के आंकड़े हैं और अटकी में मौसम साफ है। संतोष कुमार धीमान जी ये जानकारी हमें दे रहे हैं और अनिल कुमार जी हमारे साथ कांगड़ा से जुड़े हैं तो उनका स्वागत है। सुनील जोगटा जी जुड़े हैं तो उनका भी हम स्वागत करते हैं। दीपक चौहान जी का भी है, पंकज बेगटा जी का भी स्वागत है। कृतिका कार्तिक जी बता रहे हैं मंडी में कैसा मौसम। मंडी में आज मौसम वैसे तो साफ ही रहने की संभावना है क्योंकि धूप खिलने का पूर्वानुमान मौसम विभाग की ओर से कल से मौसम में बदलाव हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा। एक मानसून दो दिनों के लिए फिर से एक्टिव होगा और हालांकि 6 सितंबर तक मौसम विभाग का मानना है कि हल्की हल्की बारिश प्रदेश के कई क्षेत्रों में इस दौरान होती रहेगी। मानसून सीजन में इस बार काफ़ी कम बारिश देखने को मिली है। सामान्य से तेईस फीसदी कम बारिश हिमाचल प्रदेश में हुई है। संतोष कुमार जी हमारे साथ जुड़े हैं तो उनका भी हम स्वागत करते हैं। और राजपूत जगमोहन चौहान जी धगेड़ा सिरमौर के नाहन के क्षेत्र से जुड़े हैं और वहां से वो लाइव इस वक्त बुलेटिन देख रहे हैं तो उनका हम स्वागत करते हैं। धगेड़ा गांव के लोगों का भी स्वागत है। और अनिल शर्मा जी हमारे साथ जुड़े हैं कि कांगड़ा का क्या अपडेट है। कांगड़ा में कल यदि हम सोमवार की बात करें तो कांगड़ा में बारिश होने की संभावना बनी है। और मंजीत कश्यप जी हमारे साथ जुड़े हैं तो उनका भी स्वागत है। सेलग में मौसम इस वक्त साफ है। तो इस तरह का मौसम हिमाचल प्रदेश में यदि सप्ताह की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में सामान्य से 10 फीसदी कम बारिश हुई है। बिलासपुर में सामान्य से तेईस फीसदी, चंबा में सामान्य से तेरह फीसदी और हमीरपुर में सामान्य से चौवन फीसदी, कांगड़ा में सामान्य से बहत्तर फीसदी कम बारिश हुई है। इस दौरान किन्नौर में सामान्य से इक्कीस फीसदी अधिक बारिश हुई है। कुल्लू में बीस फीसदी अधिक बारिश हुई है। लाहौल स्पीति में फिर सामान्य से पैंसठ फीसदी कम बारिश हुई है। मंडी में सामान्य से छः फीसदी कम बारिश हुई है। मंडी में शिमला में इस दौरान पिछले एक सप्ताह में 204 फीसदी सामान्य से अधिक बारिश हुई है। शिमला में पिछले कुछ दिनों में बारिश का जो आंकड़ा है वो लगातार बढ़ा है। सिरमौर जिला में भी सामान्य से 30 फीसदी कम बारिश हुई है और सोलन में सामान्य से पिछले एक सप्ताह में 105 फीसदी अधिक बारिश सिरमौर जिला में भी देखने को मिली है। तो कुल मिलाकर पिछले एक सप्ताह में सोलन जिला में भी काफ़ी बारिश हुई है। हालांकि सोलन में इस बार मानसून सीजन में काफ़ी कम बारिश, सामान्य से बहुत कम बारिश हुई है, वो भी हम आपके सामने आंकड़ा रखेंगे। सोलन में सामान्य से 105 फीसदी और ऊना में सामान्य से तैंतीस फीसदी अधिक बारिश हुई है। कोटखाई में धूप खिली है। नीतीश डोगरा जी हमारे साथ जुड़े हैं तो उनका हम स्वागत करते हैं नीतीश जी का। और शर्मा मीना राम जी जुड़े हैं तो उनका भी स्वागत है। गोपाल क्रांटा जी जुड़े हैं चौपाल से तो उनका भी स्वागत है। मंडी में मौसम साफ है, खेमू ठाकुर जी की तरफ से जानकारी आ रही है। आचार्य चंद्र भानु शर्मा जी भी हमारे साथ जुड़े हैं, जय श्री राम जी। घुमन शर्मा जी हमारे साथ जुड़े हैं तो उनका भी स्वागत है। मंजीत कश्यप जी का स्वागत करते हैं और गुमन शर्मा जी का स्वागत है। कृष्णा शर्मा जी हमारे साथ शिमला से जुड़े हैं तो उनका भी स्वागत है। और गुमन शर्मा जी हमारे साथ धर्मशाला से जुड़े हैं और धर्मशाला के मौसम की वो जानकारी भी देते रहते हैं तो उनका बहुत बहुत स्वागत है। इसके अलावा यदि हम बात करें पिछले पिछले इस बार अगस्त के महीने में कुल मिलाकर प्रदेश में किस तरह से मौसम रहा है, किन क्षेत्रों में अधिक बारिश, किन जिलों में अधिक बारिश हुई है, तो कुछ एक ज़िले हैं जहां पर पहले भी बताया कि सामान्य से अधिक बारिश हुई है, उसमें बिलासपुर है जहां सोलह फीसदी अधिक बारिश हुई है। चंबा में सामान्य से अठारह फीसदी कम है, हमीरपुर में सामान्य से उन्नीस फीसदी कम है, कांगड़ा में सामान्य से चार फीसदी अधिक हुई है, किन्नौर में सामान्य से तीस फीसदी कम बारिश है, लाहौल स्पीति में सामान्य से तिरसठ फीसदी कम बारिश हुई है, मंडी में सामान्य से नौ फीसदी कम नौ फीसदी अधिक बारिश हुई है, शिमला में सामान्य से चौवन फीसदी अधिक बारिश अगस्त के महीने में हुई है, सिरमौर में सामान्य से उनतीस फीसदी अधिक बारिश हुई है, सोलन में सामान्य से छः फीसदी कम बारिश, अगस्त में भी सोलन में सामान्य से छः फीसदी कम बारिश हुई है और ऊना में सामान्य से अठारह फीसदी अधिक बारिश, अठारह फीसदी कम बारिश ऊना जिला में हुई है। ओवरऑल प्रदेश का जो आंकड़ा है वो सामान्य से पाँच फीसदी कम बारिश का है।
और मानसून सीजन में तो हिमाचल प्रदेश में सामान्य से तेईस फीसदी कम बारिश हुई। एक जून से लेकर और इकतीस अगस्त तक की बात की जाए तो तेईस फीसदी कम बारिश है। उसमें बिलासपुर सामान्य से ग्यारह फीसदी कम बारिश है। और बिलासपुर की बात करें, बिलासपुर के अलावा चंबा जिला में सामान्य से भी, चंबा जिला में भी सामान्य से कम बारिश इस बार हुई है। चंबा जिला में का जो आंकड़ा है वो बता रहा है कि सामान्य से चौंतीस फीसदी कम बारिश चंबा जिला में हुई है। बिलासपुर में हमीरपुर में सामान्य से बत्तीस फीसदी कम बारिश हुई। कांगड़ा में सामान्य से सात फीसदी कम बारिश है। किन्नौर में सामान्य से इकतालीस फीसदी कम बारिश है। लाहौल स्पीति में सामान्य से तिहत्तर फीसदी कम बारिश है। मंडी में सामान्य से दस फीसदी कम बारिश है। शिमला में सामान्य से बारह फीसदी अधिक बारिश हुई है। सिरमौर में सामान्य से पंद्रह फीसदी कम बारिश है। सोलन में सामान्य से इकतीस फीसदी कम बारिश है और ऊना में सामान्य से तेईस तैंतीस फीसदी कम बारिश इस बार रिकॉर्ड की गई है। केवल सोलन शिमला जिला ही एक ऐसा जिला है जहां पर मानसून सीजन में सामान्य से अधिक बारिश हुई है। बाकी जिलों में सामान्य से कम बारिश ही हुई है। और मानसून सीजन हिमाचल प्रदेश में कई जगहों पर बादल फटने की भी घटनाएं हुई। हमने आपको जानकारी दी कि पचपन इस बार बादल फटने की घटनाएं हिमाचल प्रदेश में हुई है और उसमें नुकसान भी काफ़ी अधिक देखने को मिला है। 126 करोड़ रुपए की संपत्ति का, एक सौ बारह सौ करोड़ रुपए की संपत्ति का अभी तक बरसात में नुकसान हुआ है। और हिमाचल प्रदेश में आज भी मानसून कमज़ोर रहेगा, इस तरह का मौसम विभाग का पूर्वानुमान है। गुमन शर्मा जी, बारिश नहीं है धर्मशाला में सर, गुमन शर्मा जी ये जानकारी दे रहे हैं। राजकुमार शर्मा जी हमारे साथ जुड़े हैं। शिकारी देवी से गोकुल ठाकुर जी जुड़ गए। शिकारी देवी और कमरूनाग में मौसम बिल्कुल साफ है, तेज धूप खिली है। सभी दर्शकों को राधे राधे। नरेंद्र सिंह राजपूत जी और गोकुल ठाकुर जी का हम स्वागत करते हैं। नमस्कार जी, पंजाब केसरी टीवी देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है। सोलन से मौसम की अपडेट लेकर हम आपके साथ live जुड़े हुए हैं। हिमाचल प्रदेश में आज भी धूप खिली रहेगी, इस तरह का मौसम विभाग का पूर्वानुमान है। कुछ एक जगहों पर हो सकता है कि बारिश हो, क्योंकि मानसून का मौसम है, बरसात का मौसम है और बरसात में मौसम को लेकर मौसम विभाग की ओर से पूर्वानुमान तो जरूर लगाए जा रहे हैं, लेकिन मौसम विभाग के पूर्वानुमान बिल्कुल सही साबित हो तो ऐसा तो लग हमेशा ही संभव नहीं है, क्योंकि अभी तक के जो स्थितियां रही है पिछले अगस्त से लेकर और पिछले बारह महीनों का अगर ट्रैक रिकॉर्ड देखा जाए तो मानसून मौसम विभाग के आंकड़े कई बार फेल भी साबित हुए, लेकिन पिछले कल भी धूप खिली रही और आज भी उसी तरह का मौसम रहने की संभावना है। और पिछले कल की धूप के बाद प्रदेश के कई शहरों का जो तापमान है उसमें बहुत ज़्यादा वृद्धि देखने को मिली है। चार से पाँच डिग्री सेल्सियस तापमान का उछाल प्रदेश में देखने को मिला है और कल से मौसम एक बार फिर मानसून हिमाचल प्रदेश में एक्टिव हो रहा है और दो दिनों तक इस तरह के ज़्यादा बारिश होने की संभावना है। मौसम विभाग की ओर से येलो अलर्ट कल के लिए जारी किया गया है और परसों अंदर चलने का भी अलर्ट मौसम विभाग की ओर से जारी किया गया है। छः सितंबर तक अब हल्की हल्की बारिश हिमाचल प्रदेश के कई क्षेत्रों में होती रहेगी। यह जरूरी नहीं है कि पूरे प्रदेश में हो। इस बार बरसात में एक दो मौके ऐसे ही आ, ऐसे आए हैं कि प्रदेश में एक साथ पूरे प्रदेश में बारिश देखने को मिली हो। अदरवाइज इस बार तो बहुत बरसात ऐसे रही कि कहीं बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है, कहीं मध्यम हो रही है, कहीं हल्की हो रही है, कहीं बादली छाए हो, कहीं लंबा सूखा भी कई क्षेत्रों में बरसात के दिनों में देखने को मिला। और यह कई इस बार काफ़ी लोगों को उसकी वजह से यदि हम किसानों की बात करें, बागवानों की बात करें तो सूखे जैसी स्थिति भी कई क्षेत्रों में बनी हुई है जहां पर लंबे समय से बारिश नहीं हो रही है। लेकिन जहां पर हुई है वहां पर बारिश ने तबाही भी मचाई है। बादल फटने की घटना इस बार सीजन में पचपन देखने को मिली है और उसमें नुकसान भी काफ़ी हुआ है। रतन लाल शर्मा जी हमारे साथ जुड़े, राजवीर सिंह जी बड़े दिनों बाद हमारे साथ आनंदपुर साहिब से जुड़े तो उनका स्वागत करते हैं। मौसम वहाँ का साफ है। संदीप पत्री जी भी, मुकेश गुप्ता जी हैप्पी बर्थडे सोलन। आज एक सितंबर है और एक सितंबर को हमीरपुर, सोलन और ऊना जिले का अस्तित्व में आए थे और इन जिलों का तीन जिले प्रदेश में नए बने थे। तो आज एक सितंबर है तो सोलन वासियों को हमारी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं और बधाई। पिछले कुछ वर्षों में सोलन ने जिस तरह से तरक्की की है और सोलन आगे बढ़ा है वो अपने आप में एक ऐतिहासिक है। तो सोलन वासियों को बहुत बहुत बधाई। टिक्कम राज भारद्वाज जी, मोहन मुकेश गुप्ता जी की तरफ से जानकारी दी गई थी, तो मुकेश गुप्ता जी का भी धन्यवाद। हालांकि सोलन में इस तरह के कोई सरकारी स्तर पर कोई कार्यक्रम आज के दिन नहीं किए जाते हैं, लेकिन फिर भी लोगों द्वारा इसे सेलिब्रेट किया जाता है, तो उसके लिए उन्हें बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई कि सोलन इसी तरह से तरक्की करता जाए सोलन जिला। टिक्कम राज भारद्वाज जी हमारे साथ जुड़े हैं तो उनका भी स्वागत है और कमलेश कश्यप जी का भी स्वागत है। तो मौसम की अपडेट में आज के लिए फिलहाल बस इतना ही। देखते रहे पंजाब केसरी टीवी। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो और भगवान से हमारी यही प्रार्थना है। धन्यवाद जी।